तो जब भी पीरो मुर्शिद के पास जाते तो ये बात खास करके बोलते कि बाबा जी हम किसी पीर बाबा की सेवा करनी चाहते हैं। सबसे बड़ा दफ्तर हेड ऑफिस जो है नकोदर शहर का, अलमस्त दाता लाल badshah ji, उनके सेवादार उनके बच्चे लवली शाह के बारे में बताते हैं। वो लवली शाह कैसे मिलन हुआ दाता जी के साथ उनका। तो हम आपको बताते हैं, लवली शाह जो है वो जलंधर शहर के रहने वाले, आबादपुरा के रहने वाले लवली शाह थे। और उनके पीरो मुर्शिद जो है, जो पंजाबी सूफी गायकी कर रहे हैं, पूरन शाह कोटी, मास्टर सलीम जी, मास्टर सलीम के दादू बाबा जी, पूरन शाह कोटी के डैडी बाबा निरंजन शाह जी, नंजू शाह जी, लवली उनका तालब था। नाम दीक्षा लवली ने पूरन शाह कोटी के डैडी से ली थी। तो जब भी पीरो मुर्शिद के पास जाते तो ये बात खास करके बोलते कि बाबा जी हम किसी पीर बाबा की सेवा करनी चाहते हैं। तो लवली शाह के घर में उस समय बहुत गरीबी थी, मजदूरी का काम करते थे। तो एक दिन बैठे बैठे बाबा नंजू शाह जी ने, जो हंसराज हंस के उस्ताद है पूरन शाह कोटी, उनके पिताजी जो है, उनके अब्बू, वो लवली शाह के मुर्शद थे। और उन्होंने ही लवली शाह को बोला था कि बेटा लवली जाओ, आप सेवा करनी चाहते हैं तो नकोदर शहर में चले जाओ, Nakodar शहर में जब जाओगे तो वहां आपको दाता जी अलमस्त सरकार दाता लाल बादशाह जी वो मिलेंगे। आप जा कर के उनके पास रहिए और उनकी सेवा कीजिए। तो पीरो मुर्शिद का गुरु का ऑर्डर मानकर लवली शाह नकोदर की तरफ रवाना हो गए, नकोदर आ गए। कोई जान पहचान नहीं है, कोई रिश्तेदारी नहीं है, ऐसे किसके पास जा कर के बैठे, कभी किसी के पास कभी किसी के पास। फिर भेत निकालते निकालते जब लवली को पता चला कि अलमस्त दाता जी दाता लाल बादशाह जी नकोदर ऋषि मोहल्ले में रहते हैं, तो दाता जी लाल बादशाह अपने चाचा जी के पास रहते थे, जिनका नाम रखा राम है। बचपन से लेकर के पूरी जिंदगी लाल बादशाह जी को उनके चाचा जी ने ही अपने घर में रखा। तो दाता जी इधर जो कोठी बोलते हैं अलमस्त दाता जी लाल बादशाह की, वहां पीर बाबा गाजी शाह जी हैं। उस दरबार के पास आकर के दाता जी बैठते थे। तो धीरे धीरे जे कोठी जे दरबार बाबा जी की कोठी के नाम से बोलने लगा। ऋषि मोहल्ले के अंदर लाल बादशाह की कोठी बोलते हैं, पहला दरबार वो है। तो लवली जी उनके पास रहने लगे। दाता जी रिक्शा पर ज्यादा ऐसे चक्कर लगाते थे, तो लवली जी ने आकर के रिक्शे को ऐसे सजाया जो आज भी विराजमान है रिक्शा, लाइटें डेक ऐसे श्रृंगारिया रिक्शा को। तो लवली शाह तन मन के साथ सेवा करने लगे। उसी दिनों में हमारा मिलन भी लवली शाह से हुआ। तो दाता जी रक्षा लेकर के हमारे पास आ जाया करते थे। ऐसे हमारा और लवली जी का दोनों का प्यार बहुत बढ़ा।
फिर एक दिन बाबा जी कहने लगे कि हमको बाबा बोलते थे कि बाबा आज हम तेरे को और लवली को दोनों को भाई बनाते हैं। लवली पूरी दुनिया के लिए साईं है, बाबा है, परंतु वो हमारा छोटा भाई है। ये खिताब अलमस्त दाता जी लाल बादशाह ने हम दोनों को दिया था। बोलते थे कि तुम इनके बड़े भाई हो, लवली आपका छोटा भाई है। और इस फकीरी की मंजिल में उनको बहुत सी औकड़ों का भी सामना करना पड़ा। सेवा करते करते एक दिन लवली शाह ने अपने यार के कदमों में, दाता जी लाल बादशाह उस समय इस शरीर में थे, जींदे सी। जिस समय लवली शाह का मौत हुआ, फौत हुए लवली शाह, अपने हाथों से दाता जी ने उसको दफन कफन किया। ये इश्क की बात है, ये अपने आप को समर्पण करने की बात है। गुरु एक सेवा अनेक, जिस जगह से भी आपको मिलता है आपको सेवा करनी चाहिए। परंतु हम क्या करते हैं, हम फकीर लोग के पास पहले तो लिस्ट बनाते हैं घर बैठे के बाबा के पास जाना है, काम कौन कौन सा करवाना है बाबा से। उसको बोलना है कि बाबा जी हम आपसे बातें करते हैं, मेरे जाते जाने से पहले पहले हमारे ये पंद्रह बीस काम हो जाने चाहिए। फिर हम उसको ये साबित करते हैं कि हम इतनी देर से संगत कर रहे हैं फ़कीर लोगों की, हम थोड़ी घट थोड़ी है, हम भी पीर बाबा ही हैं। नहीं, अपने आप को समर्पण करना पड़ता है। जे वस्त्र जो पहने हुए हैं ये भी उतारने पड़ते हैं। तन मन धन फकीर को अर्पण करनी, फिर फकीर आपको बख्शिश करता है, फिर मार्ग दिखाता है, फिर उसको भी पता चलता है कि ये हमारा सेवादार किसी काम के लिए आया है। जब तक आप दुनिया में फंसे हुए हो, चाहे जितना मर्जी आपको समझाने वाला समझाई जाए, आपके खाने में नहीं पड़ेगी। आप सुन भी लोगे, उसका अनुभव नहीं कर सकते। अनुभव करने के लिए एकांत बैठना पड़ता है।
इबादत करनी पड़ती है। आप कोई भी इतिहास पढ़ लो, इतिहास में पढ़ तो लोग पढ़ लेंगे, परंतु अनुभव तो अनुभव तभी होगा जब आप इबादत करोगे, सेवा करोगे। आज लवली शाह ने अपने पीरो मुर्शिद की तन मन के साथ सेवा की, तो उन्हीं के बराबर अपना मज़ार बनाया है।